पेंटी तो पंताली परसंट आइस इंस्टिटूट या कोचिंग इंस्टिटूट जी अपने बिल्डिंगा खाली करके जा चुके है ओ इस इंस्टिटूट बंद कर चुके है पिक्तियां डेड मीना होर सानू रिलीव कोई नहीं मिलदा ता ओधिनाल मानके चलो के इंडस्टिटूट विच सत्तर परसंट तो बाद बंदे अपने इंस्टिटूट बंद कार देंगे जेड़ी आनिम्प्लाइमेंट जिनरेट होगी ओधी जिम्मेवारी सरकार लेगी या कौन लेगा सानू यह नहीं पर अनलोग 30 के केंदर सरकारवलों जड़ियां गाइलाइन आई यह जिदे वेचे जेमन रहा दीती गी यह पर प्राइवेट जड़े शिक्षिका दारेया उन्हाना नू कती अगस्ताक जड़ी हाजे जाजन नहीं दीती गी साड़ेनल आईलाइट्स दे बारेवी अपा कर हैं साड़ेना मिया दर माओ जी मजूदे जिननां दा कोचिंग सेंट्र नहाना गल कर इसे गलते हैं इसी सवाल उठांदे रहे कि जे अपने क्लास्रूमा विच लिमिटेड कपैस्टी देनाल बच्चा नों बठा सकते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करा सकते हैं सेनिटाइजेशन दिया सारी है सोप यहां दे अकॉर्डिंग चल सकते हैं अट लीस्ट बसा खोलने वेले होटल रेस्ट्रेंट खोलने वेले एज्यूकेशन सेंटर दे बारे सरकार नों जरूर सोचना चाहीँ दा सिए जिटर जी आपा गल करी है चाहे ओ आई लेड सेंटर जड़े कोचिंग सेंटर है गया उनना दे माल का दी जब बच्चे आदी उनना ना लेक बहुत वड़ा विदकरा जड़ा देखनों मिल रहा है लगा तार तुसी भी जड़े तरने पर दर्शन भी कर दे रहे की जड़ जड़ा ते कॉल जाने नाल इनाने सेम केटेगरी पर चपा देता है साधी सरकार तो हमेशा ही मांग रही है कि स्कूल कॉल जाना एक सेट पर्टिकुलर सारे साल वस्ते करीकुलम हुंदा सलेबस हुंदा साधे को जड़ा असी आने है स्किल सेंटर एंटर एक कोचिंग पर दे जड़े ट्रेनिंग सेंटर ने पंदरा जुलाई तो खोल सकते सानु बहुत उमीद सी के सानु सरकार पंदरा जुलाई तो खोल दोगी और असी अपने पैनाते फिर दुबारा खड़े हो सकांगे बच्चें था पर पुढ़के क्स तरह जड़ा बनेगा ज्या करी पंजाब दी जहाए ज़्ल अंदर जड़ावा शेयड़ा है ज़्यादा तारा एन्री लोग जड़े एथे ज्यादा स्टूडन्ट भी जड़े है बार जाके जड़ा अपने पढ़ाई करना चांदे ने उ इंडस्ट्री इक बच्चा साधी को लो आइस दी त्यारी करता है अधर टैस्ट देंदा वीज़ाइब कर दा फोरंग कंट्री जाके वेल सेटल होके नाराइब बढ़के फिर हिंदोस्तान दी कॉनमी नूँ फेरो बूस्ट करता इतने पैसे इनवेस्ट करता हर मंदा उत्तो in the लिग लेकिन साध्रे आईलेड ते स्प्रवूंद रहें परमिषिन दे रहे थी गई सार्हा छुनी करता है इन्वेस्टियान फोरंडियांiquement दे रही है यह सारा अगला प्रॉस्स तो आओन एजी लेकिन जिड़ा बेस है एक बेस हूंदा इज सेंट्र व हों बंद कर दे रहे होन भी साड़ी यह मंग है कि सानु स्कूला काड़ जां तो अलग कर देता है जावे साड़ा किसे पंजाब बोर्ड या किसे सेंट्रल बोर्ड नर कोई राफ्ता नहीं साड़ा कोई करिक्लम नहीं असी सरफ बार पे जनवास्ते बच्चे नों एक स्किल्डी त्यारी करा होने हैं और ओने बेसिस ते हो फॉर्म अपना वीजा अप्लाई करता मीनने दो मीनने वास्ते साड़ी को बच्चा होंदा है डेली दी दो या तिन कंटेजी क्लास हो लेंदा है आई थिंक एड़े परमिशन देंचे को सरकार नों कोई प्रावलम नहीं होनी चाहिए जैपक नबे परसेंट जड़े इंस्टिट्यूट ने और रेंट ते ने उनना सारे नों रेंट दे खर्चे फिक्स्ट दे खर्चे पह रहे हैं सेलरीज हिमेनिटरियन ग्राउंड्स ते वी हर बंदे नों खाना खान ली अपना परवार पाने ली पैसे चाहिए अपने स्टाफ द सब्सक्राइब करांदे कुछ ना कुछ मदद सानु जरूर चाहिए सी पैंती तो पंताली परसेंट आइस इंस्टिट्यूट या कोचिंग इंस्टिट्यूट जी अपने बिल्डिंगा खाली करके जा चुक्के हैं ओ इंस्टिटूट बंद कर चुके हैं लेकिन जे एक यह सानु रिलीव कोई नहीं मिलदा ता ओधिनाल मानके चलो के इंडस्टिट्य विच सतर परसेंट तो बंदे अपने इंस्टिट बंद कार देंगे जेड़ी आनिम्प्लाइमेंट जिनरेट होगी ओधी जिम्मेवारी सरकार लेगी या कौन लेगा सानु यह नहीं पता जिए सब्सक्राइब कोई राहत भी तानु दिती गी जिस तरह की काफी नुकसान ता डा जड़ा होया है ते प्रदानमत्री वह क्या गया सी की वी लाग क्रोड़ दा जड़ा पैकेज दिता गया ओधी कोई मदद नहीं सानु फिलहाल किसे तरीके दीवी सरकार तों पंजाब सरक सरकार तों कोई मज़त नहीं देगी कोई से पैकेज नहीं देता गया साड़ी मांग गया कि यह तुसी सानु हले भी बंद रखना चाना है सानु कोई ना कोई आर्थिक पैकेज दिता जावे जिदे करके एजड़ी इंडस्ट्री या ओदे विच इंप्लॉइम्मेंट जड का रोजगार होना चाहिए जित्थे असी लखा मन्यान रोजगार दे रहे हैं उत्थे ए बेरोजगार ये उल्टे पासे नूँ गड़ी चाल पीजी सो सरकार नूँ जरूर सोजना चाहिए जे सानु आर्थिक पैकेज दे सकते हैं ता जी असी होर भी हले त्यारा संसी आरा वापस दे सकी ऑनलाइन क्लास दी गल मनजिंदर जी किती जांती है की तानू लागदा के पंजाब दे वेच ओनलाइन जड़े बच्चे पाड़ सकते हैं ऑनलाइन वास्ते जी साड़े पंजाब दे बच्चे त्यार नहीं है विकाज उनना ने करी भी ऑनलाइन पर ओफिशन आएगी हूं तो बच्चे नेक्स जनरेशन जड़ी है तुसी जिस तरह कहा रहे हो कि ओनलाइन क्लास ली त्यार नहीं है पर ओवी बच्चे आइलेट्स करके बाहर जाके ओनलाइन पढ़ दे नहीं रहां थे की फरके ना जी बाहर जाके भी ऑनलाइन ले दी घाल करिये ता हुण ऑनलाइन स्टड़ी उन्हाने आप्शनल रखी है ओ भी कोई जवरस्ती नहीं जेव कोई बच्चा करना चौंदा था हो कर लगे जे नहीं करना चौंदा था और रेगुलर स्टड़ी ज़रों मर्जी कर सकता है तो ऑनलाइन स्टूडेंट जे सा पर फालो कर सानू गाइडलाइन दे देती हैं जाना सी गाइडलाइन दे कौरिंग अपने सेंटर खोल के कटो कट अपने प्रवार पॉलन जोगे बन जीए काफी बच्चे ता डिको पढ़के बार भी विदेशांच भी किये होए ने अकसर ता डिक कुछ स्टूडेंट भी साहता दे दे जी जे मैं गाल करांगी कैनेडा दी जिनने भी बच्चे साड़े वलो थे पेजे गए ने उना सारे नू उथे अनिम्प्लाइड होन करके दो दो हजार डॉलर किसे नू साथ सो डॉलर के यानि के उना नू अपना खर्चे वास्ते उत्तरी सरकार ने पैसे दे पाए बावजूद इस गाल दे के हले विए ओस कंट्री दे सिटिजन नहीं है तो एक बहुत बड़ी गाल यह रब तुदा सवाल है एक फॉरं तो स्टूडेंट इंडिया तो जाके उत्थे बैठा विला बैठा थे सरकार उन्हों दे पैसे पांदी या और उदा दिया और नहीं पता असी सरकार के भी बेंती करना चौने है कि जड़ा वी लख क्रोड़ दा पैके सरकार ने अनौस किता सानु काइंड़ी ओदे विचे को रिलीव देता जावे ताकि जड़ी इंडस्ट्री साड़ी बिल्कुल डाउन जा चुकी है उन्हों आप होन वेच उन्हों पहरा थे खड़े करने वेचे साड़ी कुछ ने कुछ मदद हो सके मेरा लास्वाल है जे कती अगस्तों बाद प्राइवेट एजूकेशन जड़ी है इंडस्री नो इजाजत ना मिली ते फिरो किते जागे खड़े ओ जी जड़े आज जे कती अगस्तों बाद भी सानु पर सकते हैं कि कटों का डगले तिन चार साल पांत साल लगन के फिर रिवाईव हों जो एड़ा वड़ा लॉस इंडस्ट्री नो जेड़ी इंडस्ट्री के अना रही पैदा कर रही है एक अपनी कंट्री एकॉनमी विच इना हिस्सेदार है साड़े वल सरकार नो इस्टम जरू जड़े अजूकेशन इंस्टिट्यूट जहां कोचिंग क्लासां जड़े चलांदे और बंद कर जानके तक काफी वड़ा जड़ा नुकसान जड़ा चेलना पवेगा कैमरामेन पर्दीप शर्मा देनाल विनोस अबरवाल लिविंग इंडिया न्यूस पंजाब